Hello student, welcome to my channel. आज हम देखेंगे biodiversity क्या होता है और उसकी importance क्या है और biodiversity को कैसे नुकसान हो रहा है और इसको कंजर्व करने के मेथड देखेंगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं। तो biodiversity की जो बेसिक डेफिनेशन है तो वो क्या कहती है कि biological diversity of the variability in life form on the planet is called as biodiversity. मतलब कि ग्रह पर जीवन रूपों में परिवर्तनशीलता की जैविक विविधता को जैव विविधता कहा जाता है। ठीक है, मीन्स जीवन रूपों में परिवर्तनशीलता मीन्स जैसे कि ये हम सब जानते हैं कि हम होमोसेपियंस प्रजाति के हैं, मीन्स जो मानव है वो होपो होमोसेपियंस प्रजाति का है, बट फिर भी सब देखने में अलग हैं, रंग रूप में, है ना, लंबाई में, इन सब चीज़ों में सब देखने में हर मानव अलग-अलग है। या जैसे हर जानवर भी देखा जाए, अगर मान लीजिए गाय को ले लीजिए या कोई भी एक जीव ले लीजिए तो सब अलग-अलग दिखते हैं। तो ये जीवन रूपों में परिवर्तनशीलता है। ऐसे पेड़ भी सब अलग-अलग तरीके से, जैसे एक ही आम का पेड़ अलग तरीके से ग्रो कर सकता है, ठीक है, या कोई भी पेड़ आप ले लीजिए तो वो मीन्स उसके रूप में जो परिवर्तनशीलता है उसको क्या कहते हैं हम, जैव विविधता कहते हैं। ठीक है, अब जैव विविधता आपकी पौधों में, जानवरों में या सूक्ष्म जीवों में पाई जाती है। ठीक है, और नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, biological diversity deals with the degree of nature's variety in the biosphere. Means जैविक विविधता जीव मंडल में प्रकृति की विविधता से संबंधित है। ठीक है, मीन्स प्रकृति की जो विविधता है उससे संबंधित है। और इस जैव विविधता को तीन स्तरों पे हम विभाजित करते हैं। मीन्स इसका जो लेवल है वो तीन लेवल है, पहला अनुवांशिक, फिर प्रजातीय और तीसरा पारिस्थितिक तंत्र। अनुवांशिक मतलब कि genetic diversity जिसको बोलेंगे, और प्रजाति मतलब कि species diversity, और पारिस्थितिकी तंत्र मतलब कि ecosystem diversity. तो सबसे पहले देखते हैं कि genetic diversity. Genetic diversity जैसा कि मैंने बताया कि हर आदमी दिखने में, रूप रंग में, सब में अलग होता है। ठीक है, बेसिकली ये जीन्स होता क्या है, मतलब हमारे जो माता-पिता के जो लक्षण हैं तो उनसे जो आगे आने वाली पीढ़ी में जो लक्षण ट्रांसफ़र होते हैं उनको हम जीन कहते हैं, और ये जीन हर किसी में अलग-अलग होते हैं।
ठीक है, मीन्स जीन जो भी इंफॉर्मेशन देता है तो वो अलग-अलग इंफॉर्मेशन देता है, जिससे कि जो प्रोडक्शन होता है मानव का तो वो अलग-अलग होता है। इसलिए माता-पिता के अगर बच्चे मान लीजिए दो हैं तो दोनों अलग-अलग होंगे, बहुत ही रेयर चांस में वो जुड़वा होते हैं, बट मोस्टली देखेंगे तो जीन सबके अलग-अलग होते हैं। जुड़वा होने पे भी अगर आप जीन की टेस्टिंग करोगे तो वहाँ पे भी जीन का कुछ ना कुछ डिफरेंस आपको मिलेगा ही। एग्जैक्ट सेम जीन हो ही नहीं सकते हैं, एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं एक्चुअली में। तो इसलिए genetic diversity पाई जाती है। ठीक है, तो genetic diversity आपकी रिस्पॉन्सिबल है डिफरेंट कैरेक्टर इन स्पीसीज, मतलब जो भी स्पीसीज है, जैसे मानव एक स्पीसीज है, फिर जानवर में आप ले लीजिए जो भी अगर चार पैर वाले हैं तो वो एक स्पीसीज है, दो पैर वाले हैं तो वो एक स्पीसीज है। तो जितनी भी स्पीसीज है इन सब में genetic diversity आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट है species diversity. Species diversity मतलब कि जैसे प्लांट है तो हर प्लांट अपना अलग-अलग है। मतलब जैसे मान लीजिए कि आप अगर गुलाब का मान लीजिए पौधा ले रहे हैं तो कई तरह के गुलाब के पौधे हो सकते हैं। ठीक है, मतलब बेसिकली कहा जाए जैसे कि आप स्पीसीज में आप कोई भी एनिमल भी ले सकते हैं तो एनिमल भी आपका दिखने में रंग रूप में सब में अलग-अलग होगा। ठीक है, सारे गाय एक जैसी नहीं दिखती हैं, तो इसलिए यहाँ पे आप इसको बोलेंगे species diversity. ठीक है, तो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, this diversity is seen both in natural ecosystem and in agriculture ecosystem. तो ये नेचुरल इकोसिस्टम में भी आपको देखने को मिलेगा species diversity और एग्रीकल्चर इकोसिस्टम में भी देखने को मिलेगा। ठीक है, अच्छा, कई जगह पे आपकी species diversity ज़्यादा अच्छी होती है, कहीं पे कम होती है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे एक एग्जांपल दिया हुआ है कि for example natural undisturbed tropical forest have much greater species richness, मतलब कि जो नेचुरल आपके फॉरेस्ट हैं, जो नेचुरल फॉरेस्ट है मतलब कि जो प्राकृतिक आपके जंगल है, वहाँ पे आपको जो species diversity देखने को मिलेगी वो ज़्यादा अच्छी देखने को मिलेगी इन कंपेयर टू अगर आप एक मोनोकल्चर प्लांटेशन करते हो, मतलब एक खुद से एक बगीचा बनाते हो, मान लो जैसे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मान लो अगर खुद से एक बगीचा बनाया हुआ है तो वहाँ पे species diversity उतनी देखने को नहीं मिलेगी, बट जो नेचुरल है जो जंगल तो वहाँ पे आपको ज़्यादा स्पीसीज देखने को मिलेंगी। स्पीसीज मतलब कि विभिन्न प्रकार के जो प्रजाति के जानवर, तो वो खुले में आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा, बट किसी बंद जगह पे उतने देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये आपकी हुई species diversity.
नेक्स्ट है इकोलॉजिकल diversity. इकोलॉजिकल diversity में क्या कह रहा है, there are a large variety of different ecosystem on earth. ठीक है, जैसे कि अभी इकोसिस्टम वाले लास्ट क्लास में हमने देखा कि जो इकोसिस्टम की वैरायटी है तो वो तरह तरह की है। जैसे हमने देखा था वहाँ पे आपका एक्वाटिक इकोसिस्टम देखा था, है ना, और एक्वाटिक के पहले एक आपका वो देखा था, मीन्स लैंड इकोसिस्टम करके देखा था, तो वहाँ पे कई इकोसिस्टम थे। फिर एक्वाटिक में आपका फ्रेश वाटर और मरीन ये सब था, है ना। तो इकोसिस्टम कई टाइप के हो सकते हैं। तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि large variety of different ecosystem on earth, each having their own complement of distinctive interlinked species based on differences in the habitat. मतलब कि जैसे आप अगर मान लीजिए टुंड्रा इकोसिस्टम लेते हैं तो टुंड्रा इकोसिस्टम ऐसा था कि जहाँ पे आपका बर्फ ही बर्फ रहती थी, पानी बिल्कुल नहीं होता था, है ना। तो टुंड्रा इकोसिस्टम में जो भी आपके स्पीसीज होंगे तो वो वहीं पे एग्जिस्ट करेंगे, वो दूसरी इकोसिस्टम में अडॉप्ट नहीं कर पाएंगे, वहाँ पे नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो ये आपकी इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है। अब जो फ्रेश वाटर पे जो जीव पाए जाते हैं उनको आप टुंड्रा पे ले जाओगे तो वो वहाँ पे नहीं टिक पाएंगे, है ना, वो मर जाएंगे अगर आप उनको दूसरे इकोसिस्टम में ले जाते हो। जैसे अपन ही है तो अपन नॉर्मल टेम्परेचर चाहिए अपने को 37 डिग्री सेल्सियस, है ना, और अगर अपन चले जाते हैं किसी ठंडी जगह पे तो ज़्यादा दिन अपन नहीं रह पाएंगे, अपने को प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। मीन्स जिस इकोसिस्टम में हम रह रहे हैं वो हमारे लिए बेस्ट और सूटेबल इकोसिस्टम है। तो ये जो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी है डिफरेंट कंट्री टू कंट्री अलग होती है, ठीक है। जैसे अब इंडिया में एक जो रहने का मीन्स टेम्परेचर है जो कुछ भी है, तो वो आप अगर रशिया वगैरह में जाएंगे तो वहाँ बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, ब्रिटेन वगैरह में भी बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, ठीक है। और अगर आप नाइजीरिया तरफ जाएंगे तो वहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो वहाँ वाले ठंडी जगह पे नहीं रह पाएंगे, ठंडी जगह वाले गर, गर्म जगह पे नहीं रह पाएंगे। तो ये इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी के चलते ऐसा होता है, ठीक है। तो हमने देखा biodiversity में हम तीन लेवल देखे, पहला genetic diversity, दूसरा species diversity and third ecological diversity. Okay, तो अब देखते हैं next importance of biodiversity, means इसकी importance क्या है। तो biodiversity and its maintenance are very important for sustaining life on earth. मतलब अर्थ में लाइफ को सस्टेन करने के लिए, लाइफ को बनाए रखने के लिए biodiversity बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। A few reason explaining the importance of biodiversity are, मतलब कुछ रीजन हैं जो biodiversity की importance को एक्सप्लेन करते हैं। जैसे कि पहला इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी, इसमें क्या कह रहा है कि एक पारिस्थितिकी तंत्र में हर प्रजाति की विशिष्ट भूमिका होती है। किसी भी एक इकोसिस्टम में हर प्रजाति की अपनी विशिष्ट भूमिका होती है।
वे ऊर्जा को कैप्चर और स्टोर करते हैं, ठीक है। ऊर्जा को मीन्स जो भी एनर्जी होती है उसको कैप्चर करते हैं, फिर स्टोर करके रखते हैं। And also produce and decompose organic matter, वहाँ से कार्बनिक पदार्थ भी उत्पाद, उत्पादन करते हैं, कार्बनिक पदार्थों का वो उत्पादन भी करते हैं और विघटन भी करते हैं, ठीक है। तो कार्बनिक पदार्थ मतलब अब जैसे जो भी वहाँ पे वो एक्टिविटी करेंगे, अपनी डेली लाइफ की जो भी एक्टिविटी होएगी, तो उससे आपके कार्बनिक पदार्थ भी आएँगे और वो डिकम्पोज भी होएँगे, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, the ecosystem supports the service without which human can not survive. तो इकोसिस्टम जो है आपका, तो उन सेवाओं का समर्थन करता है जिनके बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है, ओके। फिर क्या बोल रहा है, a diverse ecosystem is more productive and can withstand environmental stress. Means एक विविध पारिस्थितिकी तंत्र अधिक उत्पादक है और पर्यावरण तनाव का सामना कर सकता है, ठीक है। मतलब विविध पारिस्थितिकी तंत्र मतलब कि जहाँ पे डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा देखी जाती है तो वो एक अच्छा इकोसिस्टम आपका माना जाएगा। डाइवर्स इकोसिस्टम मतलब कि उसमें, अ, अ, कई जीव एग्जिस्ट कर सके, मतलब कई टेम्परेचर के जीव एग्जिस्ट कर सके, तो वो एक डाइवर्स इकोसिस्टम कहलाएगा। मतलब एक, अ, इकोसिस्टम का जीव दूसरे इकोसिस्टम में एग्जिस्ट कर सके, या मान लीजिए दो तीन इको, इकोसिस्टम, अ, के जीव आपके किसी पर्टिकुलर इकोसिस्टम में अगर एग्जिस्ट कर जा रहे हैं तो वो एक डाइवर्स इकोसिस्टम कहलाएगा। और डाइवर्स इकोसिस्टम आपका एक प्रोडक्टिव इकोसिस्टम होगा जो कि कैसे भी एनवायरनमेंट में एग्जिस्ट कर जाएगा, ठीक है। तो ये इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी आपकी होती है biodiversity में। फिर इकोनॉमिक importance भी है इसका, biodiversity का। biodiversity क्या करता है, it provides human with raw material for consumption and production. तो biodiversity ह्यूमंस को कंजम्पशन और प्रोडक्शन के लिए मटेरियल प्रोवाइड करता है, ठीक है। जैसे कि फार्मर के लिए जो भी आप मिनरल्स या मिट्टी सॉइल जो भी यूज करते हो तो वो biodiversity के चलते ऐसा होता है। फिर फिशर्स के लिए, अब जैसे फिकर, फिशर्स के लिए मैंने बताया था कि ये फ्रेश वाटर इकोसिस्टम जो है, तो ऐसी जो भी डाइवर्सिटी है तो मछुआरों के लिए बढ़िया है। फिर टिम्बर वर्कर के लिए, टिम्बर मतलब कि जो भी लकड़ी वगैरह जो काटते हैं उनका जो वर्क होता है, तो ये सब इकोनॉमिक importance प्रोवाइड करता है biodiversity. मीन्स biodiversity के चलते जो, अ, बहुत सारे लोग हैं, फिशर और फार्मर और टिम्बर वर्कर्स, इन सबको रोजी रोटी मिलती है उनसे देखा जाए तो, ठीक है। नेक्स्ट रिक्रिएशन, रिक्रिएशन मतलब कि मनोरंजन गतिविधियां भी जो होती हैं तो biodiversity प्रोवाइड करता है, जैसे कि bird watching, hiking, camping, fishing, ठीक है। और हमारा जो पर्यटन उद्योग है वो जैव विविधता पर भी निर्भर करता है। अगर biodiversity एग्जिस्ट नहीं करेगी तो हमारा पर्यटन उद्योग मीन्स कम हो जाएगा, ठीक है। उसमें जो भी वेल्थ जनरेट होती है, जो भी पैसा जनरेट होता है, तो फिर वो नहीं जनरेट हो पाएगा अगर biodiversity नहीं होगी तो, ठीक है। पहली बात तो हमारा एग्जिस्टेंस ही नहीं हो पाएगा अगर biodiversity नहीं एग्जिस्ट करेगी तो। नेक्स्ट है साइंटिफिक biodiversity. इसमें क्या है कि biodiversity represents a wealth of systematic ecological data that help us to understand the natural world and its origin. तो जो जैव विविधता है तो इकोसिस्टम का एक पर्टिकुलर डेटा प्रोवाइड करता है, जिससे कि हम दुनिया को जान सकते हैं कि ये किस हिसाब से चेंज हो रही है और इसका ओरिजिन क्या है, मतलब इसकी उत्पत्ति कैसे कैसे हुई, ये सब चीज़ हम biodiversity के चलते ही जान सकते हैं, ठीक है। मतलब biodiversity के चलते ही हमको इकोसिस्टम का डेटा मिलता है, जिससे कि हम तरह तरह की रिसर्च, जो साइंटिस्ट वगैरह होते हैं तो तरह तरह की रिसर्च करते हैं, उससे पता चलता है कि हाँ किस जगह पे कैसा टेम्परेचर है, यहाँ पे कब आंधी आएगी, कब तूफान आएगा, ये सब कुछ आपका biodiversity के चलते ही पता चलता है, ठीक है। नेक्स्ट है threats to biodiversity. तो सबसे पहला जो थ्रेट है तो वो क्या है, ठीक है। थ्रेट मतलब कि कैसे biodiversity को नुकसान हो रहा है। तो पहला है क्लाइमेट चेंज। इसमें क्या है, change in climate throughout our planet's history have of course altered life on earth in long run. मतलब जो क्लाइमेट का जो चेंज हो रहा है हमारे प्लेनेट में, तो ये अर्थ में लाइफ को मीन्स uh, कहा जाए तो परिवर्तित कर रहा है। अर्थ में जो लाइफ है तो उसको एक लंबे समय के लिए आ, सही नहीं कर रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्या है, ecosystem have come and gone and species routinely go extinct. जो इकोसिस्टम है आपके आ रहे हैं और जा रहे हैं, जिससे कि क्या हो रहा है कि जो प्रजाति हैं तो वो धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही हैं, तो ये क्लाइमेट चेंज की वजह से ही हो रहा है, ठीक है। But rapid man made climate change speed up the process. और जो हमारा मैन मेड जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, मतलब कि जैसे जो ग्लेशियर वगैरह हैं जैसे जो पिघल रहे हैं, तो उनका मेन कारण हम ही हैं, ठीक है। हमने ग्लोबल वार्मिंग को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया है जिससे कि ग्लेशियर वगैरह में जो बर्फ़ है वो पिघल रही है, ये सब हमारी ही then है, है ना। जैसे कि आजकल हर घर में लगभग एसी लगी हुई है, तो इनसे भी आपके एटमॉस्फेयर को नुकसान होता है। जो ओवरऑल टेम्परेचर है, जो ग्लोबल टेम्परेचर है, तो वो कहीं ना कहीं इंक्रीज़ होता जा रहा है एवरी ईयर। हर साल देखा जाए तो पिछले साल से ज़्यादा गर्मी पड़ती है, ठीक है। तो हम बेसिकली एक क्लाइमेट को हम चेंज करते जा रहे हैं हर साल, जिससे कि जो इकोसिस्टम है हमारा वो प्रभावित हो रहा है और उससे जो जीव हैं वो धीरे धीरे विलुप्त होने की कगार पर चले गए हैं। ठीक है, तो यही एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है कि for example rising ocean temperature and diminishing Arctic seas affect marine diver marine biodiversity. अब देखिए जैसे कि ओशियन का टेम्परेचर अगर बढ़ता जा रहा है, ठीक है, समुद्र का अगर तापमान बढ़ता जा रहा है और आर्कटिक में जो बर्फ़ है तो वो आपकी कम होती जा रही है, जिससे कि समुद्री जैव विविधता प्रभावित हो रही है। मतलब कि जो मरीन biodiversity है वो आपकी प्रभावित हो रही है। ठीक है, नेक्स्ट जो थ्रेट है biodiversity को वो किससे हो रहा है? डिफॉरेस्टेशन और हैबिटेट लॉस। तो डिफॉरेस्टेशन तो बहुत बड़ा कारण है, मतलब जो जंगलों की कटाई हो रही है तो वो बहुत बड़ा कारण है जिससे कि biodiversity हमारी दिन ब दिन बिगड़ती चली जा रही है। ठीक है, तो अब जैसे एक एग्जांपल यहाँ पे दिया है कि an estimated 18 million acre 18 million acre of forest are lost each year due to in part of logging and other human practicing, destroying the ecosystem on which many species depend. लगभग 18 मिलियन एकड़ समझ लीजिए कि जो फॉरेस्ट है वो हर साल हम उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, जिससे कि वहाँ पे जो रहने वाले स्पीसीज हैं उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ठीक है, 18 मिलियन एकड़ मतलब कि एक करोड़ अस्सी लाख एकड़, तो हर साल इतना ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ठीक है, जैसे कि अमेज़न के जो जंगल हैं तो उनमें हर गर्मी में लगभग आग वहाँ पे लगी जाती है, जिससे कि वहाँ पे जो आपका स्पीसीज़ हैं, जो भी diversity वहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है, उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है ओवर एक्सप्लोइटेशन। ओवर एक्सप्लोइटेशन में आपका आता है कि मतलब बहुत ज़्यादा उसको एक्सप्लोट कर रहे हो, मतलब उसको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं अपन, है ना। Over hunting, over fishing, over harvesting. तो ओवर हंटिंग मतलब कि कोई भी जीव को आप ज़्यादा अगर शिकारी मतलब शिकार ज़्यादा कर रहे हो, ओवर फिशिंग मतलब आप अगर फिशिंग ज़्यादा कर रहे हो तो उससे आपका जो मरीन इकोसिस्टम है वो प्रभावित होगा। ठीक है, जो या फ्रेश वाटर इकोसिस्टम है वो प्रभावित होगा। ओवर हार्वेस्टिंग, अगर हार्वेस्टिंग भी बहुत ज़्यादा हो रही है तो उससे भी हमारी जो फॉरेस्ट का जो इकोसिस्टम है वो प्रभावित होगा होगा, जिससे कि biodiversity को लॉस होगा। Killing of numerous species over the past several hundred year, तो लगभग सौ सालों से, पिछले सौ सालों से आज भी देखा जाता है तो शिकार बहुत ज़्यादा होते हैं। यह इसीलिए गवर्नमेंट ने कुछ नियम और कानून बनाए हैं जिससे कि जो आपका हंटिंग है इसको रोका जा सके। हंटिंग है, ओवर फिशिंग है, हार्वेस्टिंग है, इन सबको एक लिमिट तक ही अलाउ किया गया है। ठीक है, फिर क्या बोल रहे हैं, poaching and other form of hunting are for profit increase the risk of extinction. तो पोचिंग मतलब कि शिकार करना, बेसिकली अवैध शिकार को पोचिंग बोलते हैं। तो पोचिंग करना और या तो अदर फॉर्म ऑफ हंटिंग, ठीक है, या अदर फॉर्म ऑफ हंटिंग, इससे क्या होता है, प्रॉफिट तो इंक्रीज हो रहा है बट एक रिस्क भी बढ़ता जा रहा है, जिससे कि कुछ प्रजातियाँ हमारी विलुप्त होती जा रही हैं। ठीक है, फिर क्या है, the extinction of an apex predator, मतलब एक शीर्ष शिकारी के विलुप्त होने या एक खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर एक शिकारी पारिस्थितिक तंत्र के लिए भयावह परिणाम हो सकते हैं। ठीक है, मतलब अगर एक आप शीर्ष शिकारी, मतलब फूड चैन में, जो मैंने इकोसिस्टम में लास्ट में आपको फूड चैन बताया था, अगर मान लीजिए एक टॉप लेवल के एक आप जानवर को अगर ख़त्म करते हो तो बेसिकली वो पूरी फूड चैन वहाँ पे प्रभावित होती है, ये कहना चाह रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है इन्वेजिव स्पीसीज। इन्वेजिव स्पीसीज मतलब कि ऐसा है कि the introduction of non native species into an ecosystem can threaten endemic wild life either as predator or competing for resource, affect human health and upset economies. इसका ये मतलब है कि आक्रामक प्रजातियां एक पारिस्थितिक तंत्र में गैर देसी प्रजातियों की शुरुआत से स्थानीय वन्य जीवों को खतरा हो सकता है। ठीक है, अगर आप मान लीजिए किसी एक पर्टिकुलर जोन बना हुआ है, आप उस जोन में किसी एक एंडेंजर्ड स्पीसीज को अगर आप ले आते हो जो कि ज़्यादा खतरनाक स्पीसीज है, तो वो उन सभी स्पीसीज को उनसे खतरा हो सकता है और जिससे कि मानव को भी इससे समस्या हो सकती है। ठीक है, नेक्स्ट है पॉल्यूशन। पॉल्यूशन से भी biodiversity को नुकसान हो रहा है। कैसे? From burning the fossil fuel, जो भी फॉसिल फ्यूल हैं, जो हमारे पेट्रोल हैं और मिट्टी का तेल है, इन सब जो भी फॉसिल फ्यूल है अगर आप उनको बर्न कर रहे हो तो जिससे कि हमारे एटमॉस्फेयर को नुकसान हो रहा है। ठीक है, अब क्या बोल रहा है यहाँ पे, from the burning of fossil fuel to dumping 19 billion pound of plastic into the ocean every year. हर साल 19 बिलियन पाउंड प्लास्टिक समझ लीजिए ओशियन में जा रहा है। ये जो आप थोड़ा थोड़ा कचरा फेंकते हो, जो भी प्लास्टिक आप फेंक रहे हो, तो वो समुद्र में जाके लास्ट में सोचिए 19 बिलियन पाउंड एक साल में इतना ज़्यादा कचरा वहाँ से निकाला जाता है।
ठीक है, एक्चुअली निकाला नहीं जाता, मतलब वहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, अब इतना ज़्यादा निकालना वहाँ पे पॉसिबल तो है नहीं, तो इतना सारा कचरा सोचिए एक साल में आपका ओशियन में पाया जाता है। While it may not necessary cause extinction, pollutant do have the potential to influence species habitat. ठीक है, हालाँकि यह आवश्यक रूप से विलुप्त होने का कारण नहीं हो सकता, प्रदूषक प्रजातियों की आदतों को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। मतलब कि यहाँ पे ऐसा कह रहा है कि इतना सारा कचरा, मतलब मेन यही रीजन नहीं हो सकता जिससे कि आपकी स्पीसीज जो है कि विलुप्त हो रही हैं। तो ये सब कुल मिला के आपका क्या कर रहा है कि biodiversity को इस तरह थ्रेट कर रहे हैं अपन, हर साल इस तरह थ्रेट कर रहे हैं, biodiversity को इस तरह नुकसान पहुंचा रहे हैं। नेक्स्ट है biodiversity कंजर्वेशन, मीन्स biodiversity को हम कैसे कंजर्व करके रखें। तो इसमें क्या बोल रहा है, biodiversity conservation is the protection and management of the biodiversity to obtain resource for sustainable development. सतत विकास के लिए संसाधन प्राप्त करने के लिए जैव विविधता संरक्षण, जैव विविधता का संरक्षण और प्रबंधन है। ठीक है, तो protection and management of biodiversity है ये बेसिकली। तो इसको कंजर्व करने के तीन ऑब्जेक्टिव हैं। पहला कि to preserve the diversity of species, means जितनी भी स्पीसीज की diversity है उनको प्रिजर्व करना, उनको संरक्षित करना, सबसे पहला एम ये हो गया हमारा, हम इसलिए biodiversity को कंजर्व करते हैं। ठीक है, सबसे पहला एम प्रजातियों की विविधता को संरक्षित करना। दूसरा sustainable utilization of species and ecosystem, means प्रजातियों और पारिस्थितिक तंत्र का सतत उपयोग करने के लिए हम biodiversity को कंजर्व करके रखेंगे। तीसरा to maintain life supporting system and essential ecological process, life supporting system को बचाए रखने के लिए और इकोलॉजिकल प्रोसेस को बनाए रखने के लिए हम biodiversity को कंजर्व करके रखेंगे। ठीक है, और इसलिए हमें कंजर्व करना भी चाहिए। तो इसके दो मेथड हैं, पहला इन सिटू कंजर्वेशन, दूसरा ex situ conservation. In situ conservation क्या होता है? इन सिटू कंजर्वेशन में हम क्या करते हैं कि जो भी स्पीसीज हैं उनको उन्हीं के नेचुरल हैबिटेट में रखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए अगर जंगल में कोई जानवर रह रहा है तो उसको वहीं पे रहने देते हैं, तो ये हमारा इन सिटू कंजर्वेशन कहलाता है। और एक्स सिटू मतलब कि वहाँ के जानवर को या स्पीसीज को उठा के हम किसी लेबोरेटरी में या किसी एक पर्टिकुलर जोन में ला के रख देते हैं, तो वो एक्स सिटू कंजर्वेशन कहलाता है। ठीक है, तो इन सिटू कंजर्वेशन के कई एडवांटेज हैं, तो इन एडवांटेज को देखते हैं। जैसे कि पहला, it is a cost effective and convenient method of conserving biodiversity. तो कॉस्ट इफेक्टिव तो होगा ही, अगर आप किसी चीज़ को वहीं पे रहने देते हो तो आपका कोई ज़्यादा खर्चा नहीं लगेगा कि उसको हमको देखना है कि क्या खाया क्या नहीं खाया, वो अपने अकॉर्डिंग रह लेते हैं वहाँ पे, ठीक है। Next, a large number of living organism can be conserved simultaneously. तो अगर आप उनको उनके नेचुरल हैबिटेट में रखते हो तो large number of living organism को एक साथ संरक्षित किया जा सकता है। Since the organism are in natural ecosystem, जैसे कि ऑर्गेनिज्म आपके नेचुरल इकोसिस्टम में है, they can evolve better and can easily adjust to different environmental condition. देखिए, अगर आप उनको उनके ही नेचुरल हैबिटेट में रखते हैं तो क्या होगा, मान लीजिए टेम्परेचर चेंज हो रहा है या बारिश हुई या ठंडी हुई तो वो उसी हिसाब से आसानी से एडजस्ट हो जाएँगे। लेकिन आप उनको अगर किसी फिक्स जोन में ले आए या किसी लेबोरेटरी में ले आए तब उनको प्रॉब्लम होएगी, है ना, वहाँ पे वो एडजस्ट नहीं कर पाएँगे। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, certain protected areas where in situ conservation take place include. अच्छा, कुछ सर्टेन आपके, अ, जो कंजर्वेशन है तो नेशनल पार्क हो गया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया और बायोस्फीयर रिजर्व हो गया, ये आपके इन सिटू कंजर्वेशन कहलाते हैं, ठीक है। तो नेशनल पार्क है, जैसा कि, अ, क्या होता है कि एक स्मॉल रिजर्व होता है जो कि मेंटेन्ड बाय गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के द्वारा जिसको मेंटेन किया जाता है। Its boundary are well demarcated and human activities such as grazing, forestry, habitat and cultivation are prohibited, ठीक है। मतलब इसको पहली बात तो गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल किया जाता है और जो इनकी बाउंड्री होती है तो उनको अच्छी तरह से सीमांकित किया जाता है, वेल डिमार्केटेड मतलब सीमांकन इनका अच्छे से किया जाता है। और यहाँ पे चराई और ये सब वन, मतलब फॉरेस्ट्री करना, ठीक है, और रहना और कल्टीवेशन मतलब कि वहाँ पे कटाई विटाई, ये सब चीज़ें मना होती हैं, ठीक है, प्रतिबंधित होती है। जैसे कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान हो गया, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, जितने भी नेशनल पार्क हैं बेसिकली, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें मना होती हैं और ये गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल की जाती हैं। नेक्स्ट है wild life sanctuary. Wild life sanctuary क्या होता है? These are the region where only wild animal are found. यहाँ पे केवल आपके वाइल्ड एनिमल सिर्फ पाए जाएँगे। Human activities such as timber harvesting, cultivation, collection of woods and other forest product are allowed here as long as they do not interfere with the conservation project.
यहाँ पे आपका टिम्बर हार्वेस्टिंग मतलब लकड़ी की कटाई और कल्टीवेशन मतलब खेती, कलेक्शन ऑफ वुड्स मतलब लकड़ी का संग्रह और जो भी अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट हैं वो सब अलाउ रहता है। मतलब आप यहाँ पे लकड़ी काट सकते हो, खेती कर सकते हो, लकड़ी का संग्रह कर सकते हो या और भी जो कुछ दवाइयाँ वगैरह हैं वो सब वहाँ से ले सकते हो। लेकिन कंडीशन ये है कि जो भी वहाँ पे स्पीसीज रह रही हैं, जो भी कंजर्वेशन है, तो वो प्रभावित नहीं होना चाहिए। यहाँ पे टूरिस्ट भी अलाउ हैं, आ जा सकते हैं घूमने के लिए वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, ठीक है। Next biosphere reserve. Biosphere reserve क्या होता है? Biosphere reserve are multipurpose protected area where the wild life, traditional life style of the inhabitants and domesticated plant and animals are protected. मतलब बायोस्फीयर रिजर्व एक बहुउद्देशीय संरक्षित क्षेत्र है जहां वन्य जीव निवासियों की पारंपरिक जीवन शैली और घरेलू पौधों और जानवरों की रक्षा की जाती है। यहाँ पे वन्य जीव की रक्षा की जाती है और आपके जो भी निवासियों की पारंपरिक जीवन शैली, मतलब जो भी वहाँ पे रह रहे हैं बायोस्फीयर रिजर्व में जो भी जानवर रह रहे हैं तो उनकी रक्षा की जाती है। घरेलू पौधे भी ये बायोस्फीयर रिजर्व में होते हैं, ठीक है। तो बायोस्फीयर रिजर्व बेसिकली आपका अनुसंधान मतलब कि रिसर्च के लिए बेसिकली बायोस्फीयर रिजर्व आपके बनाए जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके इन सिटू कंजर्वेशन मेथड हैं। नेक्स्ट आता है आपका एक्स सिटू कंजर्वेशन। तो ex situ conservation of biodiversity involves breeding and maintenance of endangered species in artificial ecosystem. जो एंडेंजर्ड स्पीसीज मतलब कि जो लुप्त प्राय प्रजाति हैं, जो लुप्त हो सकते हैं, ठीक है, तो उनको एक आर्टिफिशियल इकोसिस्टम में रखना, जैसे कि जू जू जो होते हैं उनमें रखना, नर्सरी में रखना, बोटेनिकल गार्डन, जीन बैंक, इन सब में इनको रखा जाता है, ठीक है। एक्स सिटू के एडवांटेज क्या है? यहाँ पे the animal are provided with a longer time and breeding activity, जो जानवरों को एक लंबे समय तक और प्रजनन गतिविधि के लिए रखा जाता है, ठीक है। The species bred in captivity can be reintroduced in the wild, तो कैद में जो भी बंद प्रजाति हैं उनको जंगलों में फिर से लाया जा सकता है। एक्स सिटू कंजर्वेशन के जो भी प्रजाति हैं उनको आप पहले एक मतलब रिसर्च के लिए किसी एक पर्टिकुलर जोन में रख लिए, है ना, या किसी लेबोरेटरी में रख लिए, उनको वापस से आप जंगल में छोड़ सकते हो। फिर genetic technique can be used for preservation of endangered species, तो जो भी एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं तो उनके जीन की रिसर्च करके आप उनको आगे मीन्स उनके प्रजनन क्षमता बढ़ा के आप उनको वापस से जनरेट कर सकते हो, ठीक है। मतलब रिसर्च करके आप उनके जीन जो भी है, जैसा भी जीन है, तो उस टेक्निक का यूज करके आप एंडेंजर्ड स्पीसीज को प्रिजर्व कर सकते हो, ठीक है, उनको संरक्षित कर सकते हो जिससे कि वो ख़त्म ना हो। तो ये हुआ आपका कंजर्वेशन मेथड। ओके, तो क्या क्या हमने देखा अभी तक कि biodiversity क्या होता है, जीवन रूपों में परिवर्तनशीलता को क्या बोलते हैं, जैव विविधता, ठीक है। जैव विविधता किसमें किसमें पाई जाती है, पौधों में, जानवरों में और सूक्ष्म जीवों में पाया जाता है। इनके तीन स्तर होते हैं, genetic diversity, species diversity और इकोलॉजिकल diversity. ये तीनों हमने डिस्कस किया, ठीक है। फिर importance of biodiversity, इसकी क्या importance है, तो इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी देखा इसके अंदर हमने। फिर इकोनॉमिक importance देखा biodiversity की, रिक्रिएशन पर्पस से यूज किया जाता है, साइंटिफिक पर्पस से यूज किया जाता है biodiversity का। और थ्रेट, कैसे नुकसान हो रहा है biodiversity का, तो क्लाइमेट चेंज होने की वजह से भी नुकसान हो रहा है, डिफॉरेस्टेशन से नुकसान हो रहा है, हैबिटेट लॉस से नुकसान हो रहा है, फिर ओवर एक्सप्लोइटेशन से नुकसान हो रहा है, over hunting, over fishing, over harvesting, मतलब कोई भी चीज़ अगर आप ज़्यादा कर रहे हो तो उससे biodiversity को नुकसान हो रहा है। इन्वेजिव इन्वेजिव स्पीसीज, अगर किसी एक पर्टिकुलर जोन में जो कुछ स्पीसीज के लिए है वहाँ पे आप अगर कुछ ज़्यादा आक्रामक प्रजाति के जानवर को अगर ले आओ, मतलब छोटे-छोटे जानवर मान लीजिए कहीं पे रह रहे हैं, वहाँ पे आप शेर को भी ले आके रख दीजिए तो उनसे उन सबको नुकसान होगा, ये कहने का मतलब है। और उनको नुकसान होगा तो जिससे हमारी biodiversity अफेक्ट होएगी, ठीक है। नेक्स्ट, पॉल्यूशन से भी हमारी biodiversity को बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, ओके। और biodiversity कंजर्वेशन के हमने मेथड देखा और इसका ऑब्जेक्टिव देखा। तो यहाँ पे इन सिटू, मतलब आप जो भी स्पीसीज़ हैं उनको उनके नेचुरल हैबिटेट में अगर रखते हो तो वो इन सिटू कंजर्वेशन होते हैं, और अगर उनको किसी लैब या जू में रखते हो तो वो एक्स सिटू कंजर्वेशन होते हैं, ओके। तो ये था biodiversity के बारे में। Okay, thank you.